नमस्कार आपके साथ मैं हूँ सबीना तामंग बेश्मुक नमबर वन चानल के नमबर वन शो कच्चा चिट्था में आप सभी का स्वागत है कच्चा चिट्था की शुरुआत आज की सबसे बड़ी खबर से दक्षन एफ्रीका ने इस्रेल से अपने राजदूत और बाकी राजनएकों को वापस गुला लिया इस्रेल और गाजा के बीच महायुद को अब एक महीना पूरा हो गया और गाजा से अपदेट यह है कि इस्रेल की सेना अब इतनी अंदर घुज गई कि उसने गाजा पटी को 200 में काट डाला सवाल यह है कि अब हमास आगे करेगा तो क्या कुछ करेगा इस्रेल और हमास का युद्ध जंग का एक महीना पूरा हुआ और इस एक महीने में इतना खुन खराबा हुआ कि दोनों तरफ मिलाकर 12,000 लाशें गिर चुकी है अब इस्रेल का ऐसा हमला कि गाजा को काट दिया हाव और हमास का किस्सा 100 पॉसेंच साव यही इस्रेल का मकसद है यही इस्रेल का इरादा है इस्रेल का ग्राउंड ओपरेशन बता रहा है कि अब उसने गाजा को दो हिस्सों में बाण दिया है या कहें कि गाजा को दो हिस्सों में काट दिया है एक तरफ उत्तरी गाजा जिसको चारों तरफ से इस्राइल की सेना ने घेट लिया है अंदर बहुत खतरनाक युद्ध जारी है तो दूसरी तरफ दक्षणी गाजा इस्राइल की कोशिश है कि उत्तरी गाजा में हमास के पूरे कैडर को खत्म कर दिया जाए लेकिन उत्तरी गाजा में इस्राइल की जमीनी का रिवाई उस जगह से बहुत दूर नहीं जहां गाजा के सबसे बड़े अस्पताल भी है लेकिन इस वक्त इस्राइल से पूरी दुनिया मांग कर रही है कि गाजा पर बंबारी को रोका जाए यानी सीज़ फायर हो एक महीने के युद्ध को लेकर इस्राइल कहा पास हुआ है कहा फेल हुआ है साथ अक्टूबर को हुए हमले के बाद हमास के खिलाफ जग में इस्राइल के दो मकसद थे अमेरिका भले ही खुल कर एजरेल के हमलों का विरोत नहीं कर रहा है लेकिन हकीकत ये है कि वो भी सीज़ फायर चाहता है ऐसे में अब तक इजरेल को सिवाय हमास के कुछ कमांडरों के मारे चाने बंकर तबाह करने से और ज्यादा कुछ हासिल नहीं हुआ है उत्तरी घासा में इजरेल के टैंक घूम रहे हैं जरा सी हरकत पर बंबारी कर रहे हैं इसरेल अब पूरी तरह हमास को घेर कर मारना चाहता है इसरेल ने गाजा को कैसे दो हिस्सों में काट कर रख दिया है इसे समझना बहुत जरूरी है क्योंकि यही से इस युद्ध की अगली लडाई और आने वाला खत्रा पता चलेगा इसरेल ने ठान ली है कि गाजा का नाम और निशान मिटा देगा गाजा के नक्षम में अगर आप देखेंगे तो उत्तरी इलाका ये गाजा है और यहां पर आप इसराइल देखेंगे उधर मेडिटेरियन सी है गाजा के उत्तरी इलाके में पूरी तरीके से सेना को तैनात कर दिया गया है वही दक्षमी इलाके में भी अगर आप देखेंगे तो यहां भी सेना की तैनाती की गई है इस वक्त इसराइल में सेना मौझूद है उसने उत्तर शोड से आगे बढ़ते हुए कई किलोमेटर तक दक्षिन तक ऑपरेशन चलाया हुआ है यह उत्तर शोड आप देखेंगे और यहाँ पर दक्षिन चोड भी देखें और अगर आप देखें तो उत्तर का जो पूरा इलाका है वो पूरी तरीके शोड दक्षिन के इलाके से कट गया है और शायद इसी को लेकर जो इसराइल के सेना के परवर्वक्ता है उन्होंने गाजा को चीरते हुए वूम अधिस्तागर यानि कि यहां तक पहुंच गई है नसर्व इतना यानि कि अब एक बात समझे कि जो उस्तरी गाजा है और दक्षडी गाजा है वो पूरी तरीके से इनका कनेक्शन टूट चुका है आपस में पूरी तरीके से कट चुके हैं बीच इस्ताइल्म की पोड यहां पर मौत अन्म यहां पर गाजा में तमाम लोग भी फसे हुए हैं इस नीला इला parlament ऑखे और हो देखे जार तरफ से इसराइल की फोजो ने गाजा को घेरा हुआ है यही पर गाजा के तीन बड़े अस्पताल है अ उसपताल के बारे में आप जानते है कि हमास के तमाम बंकर्स के होने का दावा किया जा रहा है और इन तमाम बंकर्स में कई आतंकवादी ऐसे हैं जो छिपे हो सकते हैं उनकी सेना को मदद में लाये जाने वाले जो तमाम अहतियार है वो भी यहां हो सकते है और इसके अलाबा यहां बहुत करीब पहुंच चुकी है लेकिन इस्राइल का दावा है कि इन अस्पतालों में हमास के अट्टे हैं इसलिए वो आसपास हमास के अट्टों को टार्गेट कर रहा है Here you can see the IDF soldiers exposing a tunnel opening This is part of our operation, a ground operation that was conducted on the hospital then revealed a tunnel that was being used for terror infrastructures in the Qatari hospital If it wasn't enough, this tunnel if it wasn't enough that we expose the tunnel under the hospital the terrorist also shoot at our soldiers from within the hospital In these hospitals, Israel has been fasted by the fire Israel is now in the hospital is now in the hospital हमास लखातार बंबारी कर रहा है गाजा बॉर्डर पे मौजूद है, इस्राइल की तरफ और वहां से आपको एक बड़े हमले की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं उत्तर गाजा में सायद जबालिया या बेट हनून है उसी का इलाका है, उसी के आसपास का वहां एक बहुत बड़ा हवाई हमला किया गया है धमाके लगातार हो रहे हैं लेकिन ये बड़ा हमला हुआ और एक ही नहीं उसके बगल से एक दूसरा गुबार भी उठता हुआ हमें दिख रहा है हमास के रॉकेट को रोकने का दबाव बहुत ज़ादा है और अब हेजबुल्ला की तरफ से भी जो प्रेशर आया है उसे इसरैल का आईरन डोम भी नहीं जेल पा रहा इस वीडियो को देखिए जिसमें आईरन डोम से निकली मिसाइल फेल हो गई और लॉट कर वापिस इसरैल में ही आगे रही इस वीडियो से पता चलता है कि अब आईरन डोम बहुत ज़्यादा दबाव में है आईरन डोम शौबी सो घंटे काम कर रहा है लेकिन ये भी एक मशीन है और मशीन भी ठक जाती है रॉकेट हमलों के बीच इसरैल का दावा है कि गाजा के अस्पतालों के नीचे हमास के अड़े बने हुए है जहां हथियारों से लेकर फ्योल सब कुछ छुपा कर रखा जाता है लेकिन इसरैल अभी तक कोई ठोस सबूत नहीं दे पाया है Hamas is hiding behind hospitals Hamas is sickly exploiting hospitals to disguise its war machine Our war is with Hamas, not with the civilians of Gaza We will not accept Hamas cynical use of hospital to hide their terror infrastructure I want to repeat तुर्की के लोगों ने अर्दोगन से बहुत ही खतरनाक मांग कर डाली तुर्की में मौजूद फिलस्तीन के समर्था के मांग कर रहे हैं कि अर्दोगन अपनी तुर्क फौज गाजा में भेजें गाजा के हालाद से अर्दोगन पहले ही बहुत दुखी है और अगर इसी तरह राजनितिक दबाव उन पर बढ़ता रहा तो गाजा वर्ल्ड वार का टिगर पॉइंट कभी भी बन सकता है तुर्की के जनका सडकों पर उतराई है तुर्की के लोग इस्रेल और अमेरिका के खिलाफ नारे लगा रही है अगर फिरोध प्रदर्शन सिर्फ यहीं तक होता तो बाइडन और नेतन्याहू को इससे कोई फर्क नहीं पढ़ने बाला था लेकिन तुर्की के नाराज लोग जो फिलिस्तीन के लिए नारे लगा रहे थे तुर्की के धक्षिन में मौजूद अदाना एयर बेस पर पहुँच गए जो अमेरिका का सैन ने अड़्डा है और तावा किया जाता है कि यहाँ पर पचास की संख्या में अटम बम रखे हुए है यह विरोध प्रदर्शन अदाना की सड़कों पर भी हो सकता था लेकिन क्या जान बूच कर परमाणू बंब वाले ठेकानों पर भीड का हमला करवाया जा रहा है क्या रूस और इरान मिलकर कोई बहुत बड़ी साजिश रच रहे हैं यह परमाणू अटों पर कपझा करके अमेरिका या फिर इस्रेल के लूग नुक्सान पहुचाना चाहते हैं यहाँ बहुत जबर्दस्त विरोध प्रदर्शन हुआ है साथ ही प्रदर्शन कारीयों के नेटा ने अमेरिका और इस्रेल को चे कावनी भी दिये Değerli Kardeşlerim, biz burada Gazze'deki kadın ve çocuklar için masada elimiz güçlensin diye geldik. Gazze'deki kadın ve çocuklar için ara bir anlaşma yapılacak ve çocuklarla kadın çıkarılacaktı. Şimdi bunu yapanlar Gazze'deki kadın ve çocukların ölümüne sebep olacaklar. Hiç farkında değiller. Barış relatingi, Türkçe'e se seeing ve bir oldukça soru. Üzvtip, Amerika'a iz une ve her ev realmente çok fisik? Bu dizi dek oluklu bir dek oluz ve bu diziyle ilgili bir dek olukça ayna zaizyara. Lepkın Türkiye'e üzerine Amerika'a izi verilin ve bu diziyle ilgili bir dek olukça. Amaas'a izi verilin dediği anadolu'a izi verilin dediği aadolu'a izi verilin. कि कोछ अगबारों में तो यहां तर चपा है कि तुर्की के लोग ये मांग कर रहे हैं कि तुर्क सेना को गाजा के लोगों की रक्षा के लिए रवाना किया जाए तुर्की के राजश्रपती तैयब अर्दोगान एक मंजे हुए राज नेता है पबलिक की नपसको समझते हैं इसलिए उनोने तुर्की के इस्तांबूल में एक बहुत बड़ी रेली कि और नेतन यहु को आतन्क वादी का अजया रिए एक इसमोगे बबहुत चालंकिसे अमरिकाने ओूज्यादे इसमोगेवार बीःच चालंकिसे अमरिकाने ओयू एप अमेरिका की नौसेना ने बताया है कि उसकी ओहियो क्लास की एक पर्माणू पंडुपी यूएस सेंट्रल कमांड के ओपरेशनल एरिया में पहुँच गई है। प्रभावी रहेंगे। लेकिन बावजूद इसके अमेरिका ने ये एलान किया है कि उसकी पंडुपी भूमध्य सागर में तैनात है ताकि इसराइल के दुस्मनों में खौफ का महल पैदा हो। मिसाइल है और एक साथ कई वार हेड ले जा सकती है। अमेरिका की ताकत को तुर्की के राशबदी अर्दोगन भी जानते हैं और समझते हैं और तुर्की नैटो का सदसे भी है लेकिन गाजा में जो हो रहा है उससे तुर्की के राशबदी अर्दोगन काफी ज्यादा दुखी है İsrail tam 22 gündür açıkça savaş suçu işliyor. Şimdi İsrail, biz de seni savaş suçlusu olarak dünyaya ilan edeceğiz. Ve şimdi bunun hazırlığı için neyiz, bunun çalışmasını yapıyoruz ve savaş suçlusu olarak İsrail'i dünyaya tanıtacağız. Türkiye'nin kendini savunma hakkı varmış, tamam da, adalet nerede? Gazze'de savunma değil, açık ve alçak bir katliam yürütülmektedir. Gazze halkını bir silah gibi kullandıkları açlıkla, susuzlukla, yakınsızlıkla, sağlık hizmetlerini çökerterek topluca yok etme peşindeler. İRAK'a dağrıya ilan edeceğiz. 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 Ülkenin kendini savunma hakkı varmış. Tamam da, adalet nerede? Adalet nerede? Gazze'de savunma değil, açık ve alçak bir katliam yürütülmektedir. Gazze halkını bir silah gibi kullandıkları açlıkla, susuzlukla, yakınsızlıkla, sağlık hizmetlerini çökerterek topluca yok etme peşindeler. astediz gesagt, İRAK'a dağr! Gazze'de yafarka dağrıya ilan edeceğiz. ves판 vàdället Watch continuous deng smelline Katharası var ni pues enサineriJaab bu 1890rık güçlisiyle ilan edihini çıkart ありがとう. कहा जा रहा है कि पोतिन की इस बुलावा मिसाइल के टार्गेट पर एक नहीं बलकि तीन देश हैं यही बात जेलिंस्की और जो बाइडन के बाद नेतन याहू को बेहत परिशान कर रही है पोतिन के न्यूक्लियर बुलावा का बबंडर पानी वाली मिसाइल से पोतिन करेंगे विनाश पोतिन का मोस डेंजरस हत्यार फायर एक बुलावा तीन शिकार पोतिन ने अपने हत्यार भंडर से अब वो निकाला है जिससे तबाही की कहानी इतिहास ने ना कभी देखी ना कभी सुनी है रूस ने अपने हत्यारों के जखीरे में एक और महाविनाशक हत्यार शामिल किया है रूस की नई पर्माणू पंडुपवी से पर्माणू शक्ति संपन्न बुलावा मिसाइल दाग कर रूस ने सफल परीक्षण किया है ये बुलावा मिसाइल अमेरिका धक मार कर सकती है रूस की परमाणू चालिक पंडुपी इंपिरेटर एलेक्सेंडर 3 ने न्योकलियर हत्यार ले जाने में सक्षम बुलाबा बलेस्टिक मिसाईल का परीक्षन दिया रूसी रक्षा मंत्राले ने एक बयान में कहा कि पंडुबी से बलेस्टिक मिसाइल दागनार टेस्ट का अंतिम चरण है जिसके बाद इसे नौसेना में शामिल करने का निरनाय लिया जाएगा रूस की और से जारी बयान के मुधाबिक मिसाइल रूस के उत्तरी तड़ के पास सफेद सागर में पानी के नीचे लॉंच की गए अंतर महत्वीपीय मिसाइल ने रूस के सुदूर पुरो में मौझूद कामचटका प्रायद वीप पर एक टार्गेट पर हमला किया इस दौरान मिसाइल ने हजारों किलोमीटर का सफर तै किया और टार्गेट को हिट किया वाशिंग्टन बीसी से लेकर कीव तर तेल अवीप से लेकर मिसर तर खौफ का नया माहौल पैदा हो गया है बुलावा मिसाइल की बात करें तो ये 12 मीटर लंबी है जिसकी रेंज लगभग 8000 किलोमीटर है ये अपने साथ 6 न्यूकलियर हत्यार ले जा सकती है रूसी नौसेना की ये एक बड़ी ताकत है चे न्यूकलियर बम यानी 6 शहरों की तबाही और जाहिर है ये शहर सिर्फ योक्रेन के नहीं होगे इसकी जद में अमेरिका के शहर भी है रूस ने अमेरिका तक मार करने वाले मिसाइल का परीक्रन करके पश्मी देशों को कड़ा संदेश दिया है ये मिसाइल रूस का सबसे खर्चीला हत्यार कारिक्रम बताया क्या है बुलाबा मिसाइल की ताकत रूस को इस खित्र में अभीर बनाती है बुलाबा मिसाइल जिस नई पंडुब्बी से लॉंच की गए उसकी डीटेल समझनी भी बहुत जरूरी है इंपिरेटर अलेक्जेंडर थ्री नई बुलाबा मिसाइले ले जा सकती है नौ सेना के पास बुलाबा मिसाइल की तीन पंडुब्ब्बिया है एक का परिक्षन पूरा हो गया है तीन अभी निर्माना दीन है रूस ने बुलाबा की फारिंग का वक्त नहीं बताया लेकिन जब आप इस बुलाबा मिसाइल के खासियत जानेंगे तो क्लियर हो जाएगा कि वक्त किन देशों का खराब हो सकता है बुलाबा फार होगी तो क्योंकि कहा जा रहा है एक बुलावा का तीन शिकार है पहला अमेरिका, दूसरा इसरा और तीसरा योकरेन इन तीनों देशों से रूस की दुश्मनी जग जाहिर है क्योंकि तीन में से दो देश तो अमेरिका की सुरक्षा में सास भरते हैं तो बात सबसे पहले योकरेन की क्योंकि पुतिन के लिए ये युद्ध नासूर बन गया है ना खत्म हो रहा है ना पुतिन को निर्णायक जीत मिल रही है पुलावा का टार्गेट नमबर फन योक्रेन कभी रूस तो कभी योक्रेन जंग फस गई है रूस इस युद्ध का जल्दी से जल्दी फैसला चाता है लिहाज़ा जिसकी आशंका दुनिया के कई एक्सपोर्ट जता चुके है कि इन हालात में पुतिन परमाणू गिराने की सोच सकते हैं बुलावा जैसी मिसाइलें इस दोरान सबसे कारगर साबित होंगी पुतिन इसे ब्लैक सी से की उपर दाग सकते हैं इसे रोकने में यूकरेन में तैनात अमेरिका का पैट्रियट डिफेंस सिस्टम भी नाकाम साबित हो सकता है बुलावा लॉंच की टाइमिंग बता रही है कि पुतिन को चिंता इस वक्त सिर्फ अपने युद्ध की नहीं इसरेल युद्ध की भी है क्योंकि इसरेल में भी रूस अपना स्टेक मानता है जमीनी नहीं कूटने ते बुलावा का टार्गेट नमबर 2 इसरेल रूस इसरेल के बीच क्या चल रहा है उदारन देखिए जिससे ये तै हो जाएगा कि पुतिन बुलावा का मूँ इसरेल की ओर करते है तो इसमें बहुत आश्यर की बात नहीं होगी रूस इसरेल के कटर दुश्मन हेजबुला को मिसाइल डिफेंस सिस्टम दे रहा है ये सिस्टम हेजबुला हमास को सप्लाई करता है तो इसरेल को घाजा के विनाश की दूसरी स्क्रिप्ट लिखनी होगी हेजबुला को रूसी हत्यार पंशियन मिसाइल डिफेंस सिस्टम इसरेली बलेस्टिक मिसाइलों और हाइपर सोनिक मिसाइलों को भी मार कर गिरा सकता है रूस ने दावा किया था कि एर डिफेंस मिसाइल सिस्टम अमेरिका के बैट्रियट मिसाइल सिस्टम के बराबर रूस की पास कई सारी Air Defense Missile System है लेकिन हम बात करेंगे SA-22 की SA-22 Air Defense Missile System रूस में ही मौझूद दूसरे कई Air Defense System की तुला में कई गुना जादा बहतर है इसकी खासियत दरसल आपको भी जाननी जरूरी है SA-22 Air Defense Missile System को असल में पंतशिर के नाम से जाना जाता है इसकी और क्या-क्या तकनीकी खास्यते हैं वो भी हम आपको यहाँ पर समझाएंगे लेकिन पंतिशर के नाम से इसको फिलाल जाना जाता है और ये एक सेल्फ प्रोपेल्ड मीडियम रेंज सता से हवा में मार करने वाला एक ऐसा घातक मिसाइल सिस्टम है जिसका इस्तमाल अंटी एक्राफ्ट आर्टिलरी सिस्टम के तौर पर भी किया जाता है और ये मात्र चार्व से 6 सेकंड में ही टार्गेट को पैचान कर उसकी तरफ मिसाइल दाग देता है यानि कि इसको वही पर कुछी सेकंड में ये उसको पता करके ध्वस्त कर सकता है इसके कुल मिलाकर 6 वेरिंज हैं जिनका इस्तमाल रेंज और स्पीड के मताबिक किया जाता है इसकी रेंज 15 से लेकर 75 किलोमीटर तक होती है और इस सिस्टम की एक और बड़ी खास्यत ये है कि ये माइनस 50 डिगरी सेल्सियस तापमान में भी काम कर सकता है और यही इसकी तवाम खास्यते हैं जो इसको और जादा बहतर बनाती है खासतोर पर इसको पंतशिर के नाम से जाना जाता है उसकी रेंज आपने समझी कितनी जादा खास है और साथ-साथ माइनस 50 डिगरी सेल्सियस अगर तापमान है तो भी एक काम कर सकता है हेजबुल्ला का खात पानी इरान से आता है और रूस को जो कामिकाजे ड्रोन हाथ लगे हैं उनकी सप्लाई इरान ही करता है लहाजा हेजबुल्ला को हत्यार देने का मतलब है कि रूस इरान से गलबहिया कर रहा है और सीधे तोर पर न सही परोग शुरूप में ही रूस हमास को मदद पहुचा रहा है इस्राइल और रूस की दोस्ती कभी दांत कटी रोटी वाली हो ही नहीं सकती दरसल इस्राइल का रक्षक है अमेरिका और जिसके साथ अमेरिका खड़ा है रूस उसके साथ खड़ा हो ही नहीं सकता हाला कि पुतीन ने अभी इसराइल के मामले में कुछ भी बड़ा या खुल कर नहीं बोला है लेकिन रूस की तरफ से हिजबुला को हत्यार मिलना पुतीन के स्टेंड को बिलकुल साफ करता है इसराइल हिजबुला को निप्टाए बिना सिर्थ हमास के खात्मे से चैन की सांस नहीं ले सकता लेहाजा हिजबुला पर इसराइल किसी भी वक्त चड़ाई कर सकता है जाहिरे लेबनन में घुस्ते ही इरान और रूस इसराइल के सामने होंगे इसलिए कहा जा रहा है कि बुलावा का पैदा किया खौफ तब पुतिन के काम आएगा बुलावा का टार्गेट नमबर तीन अमेरिका बुलावा की रेंज जैसा कि हमने आपको बताया आठ हैसार किलोमीटर बताई जा रही है अब जरा नक्षे पर रूस और अमेरिका के शहरों के बीच की दूरी देखिए क्योंकि बुलावा का टार्गेट जब भी होगा एक ही ओक्रेन की ओर होगा तो दूसरा अमेरिका की ओर